तो यहाँ पर आपको पीएम किसान सम्मान निधि योजना का यदि आपको पैसा उठाना है तो यहाँ कि लेना है तो आपको यहाँ पर ई केवाईसी करना मैंडेटरी हो चुका है। इसके लिए आपको ई केवाईसी कैसे करना है आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। जैसे कि आपको यहाँ पर अपने ब्राउजर में सर्च कर लेना है PM Kisan dot gov dot in यानी PM Kisan dot G O V dot in आपको अपने ब्राउजर में सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद में यहाँ पर सबसे ऊपर ही आपको ये चीज दिख रहा होगा OTP authentication biometric contact CSC centre. आप यदि एक जनरल यूजर है फिर भी आप ये काम कर सकते हैं, और यदि एक सीएससी यूजर है तो आपके लिए खुशखबरी की बात है कि यदि आप सीएससी के द्वारा आप यदि पीएम किसान सम्मान निधि योजना का यदि आप आधार केवाईसी करते हैं तो आपको पंद्रह रुपए का कमीशन मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर हम जनरल यूजर है तो आपको जनरल यूजर की तरह ही मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर ई केवाईसी जो है मैंडेटरी कर दिया गया, जैसा आप यहाँ पर देखेंगे रजिस्टर्ड फार्मर के लिए आपको पेज नीचे स्क्रॉल करना है, इधर फार्मर कॉर्नर में आपको एक ऑप्शन मिल रहा होगा ई केवाईसी। जैसे कि यहाँ पर ई केवाईसी जो लिखा हुआ है इसके सामने में जो सर्च वाला जो आइकन है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको एक अगला पेज इस प्रकार से ओपन होकर के आता है, जहां पर आपको सबसे पहले आपको आधार नंबर डालना है। यहाँ पर इमेज टेक्स्ट बोल रहा है, जो यहाँ पर कैप्चा जिस तरह से लिखा हुआ है उस कैप्चा को डालेंगे एंड सर्च वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। सर्च वाले बॉक्स पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपका आधार नंबर फिर से होगा एंड यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है। जो मोबाइल नंबर आपके आधार से लिंक होना चाहिए वह नंबर आपको यहाँ पर फिल करेंगे एंड उसके बाद में गेट ओटीपी पर क्लिक कर देंगे। गेट ओटीपी पर क्लिक करने के बाद में आपकी इस, आपके इस रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया गया, उस ओटीपी को यहाँ पे एंटर करेंगे एंड उसके बाद में सबमिट फॉर ऑथेंटिकेशन पर क्लिक कर देना है। जैसे कि हमने यहाँ पर देख सकते हैं कि आधार यहाँ पर जो ओटीपी हमें प्राप्त हुआ उस ओटीपी को हमने एंटर किया एंड उसके बाद सबमिट फॉर ऑथेंटिकेशन पर हम क्लिक कर देते हैं। जैसे ही आप सबमिट फॉर ऑथेंटिकेशन पर क्लिक करते हैं यहाँ पर एक एरर आपको देखने को मिलेगा, इनवैलिड ओटीपी, यानी कि इसका मतलब कि आपने यहाँ पर ओटीपी अपना रॉन्ग डाला है। चलिए हम एक बार फिर से मेंशन करते हैं, उसके बाद में आपको बताते हैं ये प्रॉब्लम है, इसके बारे में भी मैं आपको इस वीडियो में चर्चा करने वाला हूँ। जैसे कि हम आपको बता दें, जैसे हमने यहाँ पर ओटीपी डाला, एक बार फिर से मैंने यहाँ पर मिला लिया है, फिर भी मेरा ओटीपी सही है, फिर भी इनवैलिड ओटीपी बता रहा है। यह रीजन यह है कि यदि आपके पास में ये वाली एरर यदि मिलता है तो आपको बार बार यहाँ पर सबमिट फॉर ऑथेंटिकेशन पर क्लिक करना है ओटीपी डालने के बाद में, और बाद में ये जो है आपका ये काम प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। यदि ये प्रॉब्लम इस प्रकार से आपको बराबर फेस करने को मिल रहा है तो आपको क्या करना है, सीएससी वैली से आपको कांटेक्ट करना है। सीएससी वैली द्वारा आप यदि इस काम को करवाएंगे तो वहां से आप करने पर आपका ई केवाईसी जो है कंप्लीट हो जाएगा। जैसे कि हमने फिर से अपना ओटीपी मंगाया, फिर से मैंने वही प्रक्रिया किया जो मैंने आपको प्रक्रिया करके यहाँ तक लाया हुआ था। फिर से मैंने दूसरा ओटीपी मंगा करके मैं फिर से सबमिट फॉर ऑथेंटिकेशन पर क्लिक करता हूँ। जैसे मैंने इस पर क्लिक किया उसके बाद में भी इनवैलिड ओटीपी बता रहा है। तो यदि आपके पास में ये वाली एरर जो है बार बार फेस करने को मिल रहा है तो आपको सीएससी वैली से कॉन्टेक्ट करके ये काम आपको प्रॉब्लम को सॉल्व करवा लेना है एंड वहां से आपको ई केवाईसी कर लेना है यदि आपको इस प्रकार से आ रहा है तो। या फिर आप इस काम को बाद में करेंगे तो आपको यह प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। जैसे कि अभी नया नया फंक्शंस लाया गया है इस प्रकार से यह तो एरर शो कर रहा है आपको। एंड उसके जैसे कि आप यदि एक सीएससी वैली है, सीएससी यूजर है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आने के बाद में सिंपली सीएससी लॉगिन वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे एक नया इंटरफेस इस प्रकार से ओपन होकर के आ जाता है। जैसे आप सीएससी कंटेंट पर क्लिक करते हैं तो उसके बाद में आपका सीएससी वाला जो इंटरफेस है इस प्रकार से ओपन होकर के आ जाता है। यहाँ पर अपना यूजर नेम एंड पासवर्ड वाली कैप्चर डाल करके साइन इन करेंगे एंड उसके बाद में ई केवाईसी कर लेंगे, जो कि मेरे पास में भी सीएससी वाली यूजर आईडी मेरे पास में नहीं है तो मैं आपको एक प्रक्रिया करके नहीं बताऊंगा। तो आपको इस प्रकार से प्रोसेस को फॉलो कर लेना है एंड उसके बाद में आप ई केवाईसी कर लेंगे। यदि आपको ये वाली एरर बार बार फेस करने को मिल रहा है तो आपको यही सीएससी वैली अकाउंट से ही आपको ये काम करना होगा। तो उपरोक्त जानकारी जो मैंने आपको इस वीडियो में बताई आपको समझ में आ चुका होगा, तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा एंड चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं इसी मजेदार वीडियो के साथ एक नेक्स्ट वीडियो में।